जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Indian Army ने अपनी सदर्न कमांड में Centre of Excellence in AI and Robotics को अब इनॉग्रेट कर दिया है। तो चलिए आज हम जानेंगे कि ये सेंटर है क्या और Artificial Intelligence और Robotics हमारे भारत के सभी सेक्टर में किस प्रकार से काम करता है। शुरुआत करेंगे आज के सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारतीय थल सेना अपने आप को मॉडर्नाइज करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटी आपकी परफॉर्म किया करती है और अभी हाल ही में Indian Army की जो सदर्न कमांड है Pune में, वहां पर Army Institute of Technology यानी कि AIT Pune में Lt Gen Manjit Kumar जो कि आपके चीफ ऑफ स्टाफ हैं हमारे सदर्न कमांड के, तो उनके द्वारा Centre of Excellence in Artificial Intelligence and Robotics को आपका इनॉग्रेट कर दिया गया है, जिससे कि अब हमारे जो मिलिट्री पर्सनल्स हैं, रिसर्चर्स हैं, उनको काफ़ी आपका फ़ायदा मिलेगा और वो बेहतर तरीके से रिसर्च एंड डेवलपमेंट को करके हमारी सेनाओं को काफ़ी एडवांस आपका बना पाएंगे। ये जो सेंटर है वो पूरी तरीके से latest 3D printing, CAD modelling tool, sensor drivers, interfacing tool for real time embedded hardware designing से लैस हैं। यानी कि जितने भी इक्विपमेंट इनको ज़रूरत थी उसको आपका दिया गया है और इस प्रकार से अब हमारी सदर्न कमांड अपने आर एन डी में लगेगी और बेहतर तरीके के रिजल्ट को आपको प्रोवाइड करेगी। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि AIT सेंटर में अभी इनके द्वारा Lt Gen Manjit Kumar के द्वारा ओपन सॉफ्टवेयर के द्वारा आपके AIT में इनर्वी 8 एक हैकाथॉन आपका कंडक्ट किया गया जो कि स्टूडेंट ड्रिवन था और ये लार्जेस्ट स्टूडेंट ड्रिवन था क्योंकि इसमें आपका 10 लाख रुपीस का प्राइस आपका रखा गया था और उसमें देखा जा रहा था कि किस प्रकार से हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो अपनी एक्सेलेंस प्रूव कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे जो भी उनको आपका एक्टिविटी दी जाए और 10 लाख रुपए का इसमें आपका कैश प्राइस रखा गया था। अगर हम इस Centre of Excellence Artificial Intelligence and Robotics की बात करें तो Indian Army अपने एमर्जिंग टेक्नोलॉजी की पावर को आपको बूस्ट करना चाहती है और इस प्रकार से ये जो सेंटर है वो हब बन सकता है हमारे रियल टाइम वर्ल्ड प्रॉब्लम्स का। और वर्ल्ड में जितनी भी समस्याएं आ रही हैं या फिर हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से डिजिटल वॉरफेयर आपका आगे बढ़ रहा है, तो उसमें हम किस प्रकार की चुनौतियों से किस प्रकार से निपट सकते हैं, इस पर जो है हम अपने टेक्नोलॉजी को आपका चाक चौबंद बनाते जाएं। और आर्टिफिशियल जो इंटेलिजेंस है वो तो अब हमारा भविष्य आपका होने वाला है और उसी पर पूरी वर्ल्ड जो है आपका रिलाई करेगा। तो इसलिए भारत भी अपनी तैयारी कर रहा है और अपने मिलिट्री को एडवांस आपका बनाते जा रहा है। इसका जो प्राइमरी फोकस है वो एआई को और रोबोटिक्स को आपका उन एप्लीकेशंस के लिए तैयार करना जिससे कि डिफेंस, हेल्थ केयर, एग्रीकल्चर और अन्य डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में इनसे आपकी मदद पहुंचाई जा सके। वहीं पर Lt Gen Manjit Kumar के द्वारा कहा गया है कि चाहे हैकाथॉन हो या फिर ये सेंटर हो, वो हमारे आने वाले उन स्टूडेंट को सबसे ज़्यादा बेनिफिट करेगा जो कि अपने आप को आगे बढ़ाना चाहते हैं एआई और रोबोटिक्स के फील्ड में। अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना के chief of the air staff V R Chaudhari इसी सेंटर पे आपके विजिट करे थे, जहां पर उन्होंने जो है कंटेम्परी और फ्यूचर रेडी एयरस्पेस फोर्स के लिए भारतीय वायुसेना की ट्रांजिशन किस प्रकार से हो सके इस पर अपने तरफ से एक व्याख्यान दिया और वहाँ के जो स्टूडेंट्स थे, वहाँ के जो आपके ऑफिसर्स हैं, उनके साथ डिस्कशन भी किया कि किस प्रकार से हमको आगे की लेटेस्ट वेपनरीज के लिए टेक्नोलॉजी चाहिए और वो इसी इंस्टीट्यूट से आपका संभव हो सकता है। तो Pune हम सभी जानते हैं काफ़ी एक प्रकार से डेवलप्ड हमारा सिटी है और वहाँ पर हमारे इंडियन Armed Forces के ढेर सारे इंस्टीट्यूट्स आपके अवेलेबल हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानेंगे कि एआई और रोबोटिक्स है क्या और ये किस प्रकार से भारत की और वर्ल्ड की इकोनॉमी में अपना कंट्रीब्यूशन देंगे। So AI is the branch of the computer science. ये कंप्यूटर साइंस की एक शाखा है जो कि कंप्यूटर को ह्यूमंस की तरह आपका बिहेव करने में मदद पहुंचाती है और इसके एबिलिटी से हम जो है thinking, perceiving, learning, problem solving, decision making के जो कॉग्निटिव टास्क होते हैं, जिसको बुद्धिमत्ता टास्क कहते हैं, उसको आपका परफॉर्म कर सकते हैं। एआई जो है आपके ओरिजिनल कंसेप्शन को के साथ काफ़ी आगे आपका बढ़ चुका है। डेटा कलेक्शन हो, प्रोसेसिंग हो, कंप्यूटेशन पावर हो, इंटेलिजेंस सिस्टम हो, वहाँ पर ये पूरी तरीके से सक्षम है और हम अपनी प्रोडक्टिविटी किस प्रकार से इन्हेंस कर सकें, समय को बचा सकें और अगर हम आर्मी की बात करें तो उनके लिए किस प्रकार से जो है चीज़ों को डिज़ाइन डेवलप कर सके, इस पर एआई और रोबोटिक्स आपका बेस्ड रहा करता है। अभी इसमें कहा गया कि वर्ष 2030 तक जो एआई का कंट्रीब्यूशन रहेगा पूरे वर्ल्ड में, ये 15 ट्रिलियन यूएस डॉलर हो जाएगा। आपको मैं ये बता दूं कि अमेरिका की जो इकोनॉमी है लगभग 26 ट्रिलियन डॉलर की है, चाइना की 17-18 ट्रिलियन डॉलर की है, भारत की अभी 3.57 ट्रिलियन डॉलर की है। तो भारत से लगभग 5 गुना ज़्यादा की इकोनॉमी जो है ये 2030 तक बन जाएगी। और सभी जो विश्व के बड़े-बड़े देश हैं इन्वेस्ट किस में कर रहे हैं, Artificial Intelligence में आपका करते जा रहे हैं। और ये ग्लोबल जीडीपी का आपका 14% रहेगा। Google has identified 2600 use cases of AI for the good world wide. और मेनली जो कैंसर, कैंसर से आपके प्रभावित पेशेंट होते हैं उनको डायग्नोस करने के लिए एआई का इस्तेमाल काफ़ी होगा रोबोटिक्स में। और हम देख रहे हैं कि वर्ल्ड वॉर सेकंड से लेकर अभी तक जो टूल्स हैं उनमें आपका काफ़ी परिवर्तन किया जा रहा है और इस प्रकार के आपको रोबोट्स देखने को मिलेंगे।
जो कि दुश्मन के लिए आपका काल बनेंगे और जो हमको जो है, जैसे हमारे सोल्जर्स शहीद हो जाते हैं ना, उनको हम बचा पाएंगे क्योंकि मशीनों को हम आगे करेंगे। तो ये काफ़ी बड़ा परिवर्तन विश्व में हम देख पाएंगे। ये सेंटर है कहाँ पर, पहले हम आपको बता दूं। ये देखो आप, महाराष्ट्र का ये Pune है जहाँ पर हमारी सदर्न कमांड का हेडक्वार्टर है। इसी Pune में आपका हमारा art school of artillery Nashik भी है। साथ ही साथ इसी आपके एरिया में खड़गवासला है, जहां पर भारत की एकमात्र और सबसे बड़ी national defence tri services academy located है। वैसे तो भारतीय थल सेना की टोटल सेवन टैक्टिकल कमांड्स हैं, जिसमें छः ऑपरेशनल और एक आपकी ट्रेनिंग कमांड है, जिसको आरट्रैक कमांड के नाम से जानते हैं। तो ये जो आपका centre of excellence in AI and robotics बनाया गया है, वो हमारे इंडियन Armed Forces को और भी मॉडर्नाइज करेगा। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी जरूर करिए और वॉर रिटन कोड का यूज़ कर लें। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।